चंद्रपुर लोकसभा चुनाव प्रथम चरण चंद्रपुर लोकसभा चुनाव प्रचार के अब आखिरी तीन दिन बचे हैं। चंद्रपुर लोकसभा क्षेत्र में कांग्रेस और बीजेपी के बीच सीधी टक्कर होने वाली है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी से राज्य के मंत्री सुधीर मुनगंटीवार और कांग्रेस विधायक प्रतिभा धानोरकर एक दूसरे के खिलाफ खड़े हैं। ग्राउंड लेवल की बात करें तो चंद्रपुर लोकसभा में भाजपा आगे दिखाई दे रही है, वहीं कांग्रेस पार्टी अपने लोगों के नाराजगी से पिछाड़ी पर दिखाई दे रही है। चंद्रपुर लोकसभा प्रतिभा धानोरकर ने मांग की थी, मगर इसके लिए महाराष्ट्र के विरोधी पक्ष नेता विजय वडेट्टीवार भी अपने बेटे के लिए इच्छुक थे, मगर चंद्रपुर में ऐसा कुछ वातावरण तैयार हुआ जिससे ये टिकट प्रतिभा धानोरकर को दिया गया। लेकिन अब आखिरी दिनों में बीजेपी का पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है। प्रचार अभियान की गर्मी के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा गेम चेंजर बन सकती है, लेकिन मुनगंटीवार की विवादास्पद टिप्पणियों ने जिले में भाजपा को बैकफुट पर ला दिया है। चंद्रपुर लोकसभा कांग्रेस प्रत्याशी प्रतिभा धानोरकर इस भ्रम में है कि उनका पक्ष अब मजबूत है। वहीं दूसरी ओर ग्रामीण कार्यकर्ता धानोरकर और सभी ब्लॉक विभाग भी नाराज नजर आ रहे। प्रतिभा धानोरकर में जनसंपर्क का काफी हद तक अभाव है, ऐसा लग रहा है चंद्रपुर लोकसभा में। दूसरी ओर सुधीर मुनगंटीवार के कार्यकर्ता विधानसभा क्षेत्र के प्रत्येक गांव में जनसंपर्क अभियान बढ़ा रहे हैं। भाजपा का प्रत्येक कार्यकर्ता सीधे मतदाताओं तक पहुंच रहा है, लेकिन कांग्रेस के पदाधिकारी और कार्यकर्ता इसमें विफल दिखाई दे रहे हैं। चंद्रपुर लोकसभा चुनाव कांग्रेस पार्टी इस बात को लेकर अति आत्मविश्वास में है कि हमारा समाज बड़ा है और उसे पार्टी का व्यापक वोट आसानी से मिल जाएगा। वहीं दूसरी ओर मुनगंटीवार इस बात पर पूरा ध्यान दे रहे हैं कि सभी जातियों को कैसे साथ लिया जाए। जब मुनगंटीवार पालक मंत्री थे तो कई फैसले किए गए, लेकिन कई परियोजनाएं बंद भी हो गई। बाबूपेट फ्लाईओवर पिछले पाँच से छह साल से आंशिक स्थिति में है। प्रदूषण की समस्या दिन ब दिन भयावह होती जा रही है। हर साल बाढ़, जटपुरा गेट पर ट्रैफिक जाम, संकरी सड़कें, मुनगंटीवार इन समस्याओं को हल करने में विफल रही है। दिवंगत सांसद बालू धानोरकर ने घोषणा की थी कि सांसद बनने के बाद किसानों को बीमा करवाऊंगा, लेकिन वह घोषणा हवा में उड़ गई। उनके कार्यकाल के दौरान एक भी विकास कार्य नहीं हुआ। चंद्रपुर से मुंबई रेलवे को बंद किया गया है। आज मौजूदा विधायक लोकसभा की लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी हवा में काम कर रही है। घटक दल आम आदमी पार्टी को छोड़कर कोई भी पार्टी कांग्रेस के लिए प्रचार करती नजर नहीं आ रही। दूसरी ओर बीजेपी का भी यही हाल है। घटक दल सिर्फ राम नाम जपना पराया माल अपना का स्टैंड ले रहे हैं। जो ग्रामीण लोग शुरुआती दिनों में कांग्रेस पार्टी के साथ थे, वे अब भाजपा की ओर रुख कर रहे हैं। लोगों को एक तरफ अनुभवी और वरिष्ठ राजनेताओं और दूसरी तरफ नई राजनीति के बीच अंतर पता चलने लगा है। चंद्रपुर लेकिन एक तरफ महंगाई और बेरोजगारी से त्रस्त जनता अब कांग्रेस के अलावा किसी और पार्टी को वोट कर सकती है।